तो कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूँ बहुत अच्छे होंगे, घर पे होंगे और स्वस्थ होंगे। तो आप लोग बहुत ज़्यादा कमेंट कर रहे थे कि सर Hindi Grammar का सीरीज शुरू कीजिए, तो आज मैं कर चुका हूँ। और आज के इस वीडियो में हम लोग Hindi Grammar के एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर को देखने वाले हैं जिसका नाम है मुहावरा। हालांकि आप लोग बहुत पहले ही मुहावरा को पढ़ चुके होंगे, मुहावरा के बारे में जान चुके होंगे, लेकिन आज मैं इस वीडियो में बहुत ही डीपली मुहावरा के बारे में बताने वाला हूँ कि मुहावरा किसे कहते हैं, मुहावरा की उत्पत्ति क्या है। साथ में मैं बताऊंगा कि मुहावरा की शुरुआत कब और कैसे हुई। ये भी मैं बताऊंगा कि मुहावरा का इस्तेमाल आखिरकार हम लोग क्यों करते हैं। यानी कि अगर आप इस वीडियो को पूरा देख लेते हैं तो मुहावरा के बारे में आप बहुत बहुत जानकारी जो है सो हासिल कर सकते हैं। तो वीडियो के अंत तक बने रहिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ज़्यादा नॉलेज जो है सो इस वीडियो में मिलने वाला है। फिर जब अगला पार्ट आएगा तो उसमें हम लोग जो है सो इम्पॉर्टेंट मुहावरा को देखेंगे जो किसी भी एग्ज़ाम में कि, आ, किसी भी एग्ज़ाम की आप तैयारी कर रहे हैं तो वो आपके लिए काफ़ी होगा। तो बोर्ड एग्ज़ाम की आप तैयारी कर रहे हैं तो भी इस वीडियो को देखिए, नॉलेज लेना चाहते हैं तो भी आप इस वीडियो को देखिए, या फिर किसी भी तरह के कॉम्पिटिशन की तैयारी कर रहे हैं तो आप इस वीडियो को अवश्य देखिए। तो चलिए हम लोग वीडियो की तरफ बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, अपने दोस्तों को वीडियो अवश्य शेयर कीजिए और वीडियो अच्छा लगता हो तो लाइक करना मत भूलिएगा। तो चलिए सबसे पहले हम लोग ये समझते हैं कि आखिरकार मुहावरा कहते हैं किसे। तो पहले उसके हम लोग डेफिनेशन को देखते हैं। वाक्य में जिस शब्द या स-, अ, शब्द समूह का साधारण अर्थ न होकर विशेष अर्थ होता हो उसे मुहावरा कहते हैं। यानी कि किसी भी सेंटेंस में, हिंदी सेंटेंस यानी कि वाक्य में शब्द या शब्द समूह का एक यानी एक वर्ड भी हो सकता है या एक से ज़्यादा भी हो सकता है। ये आपको मालूम होनी चाहिए कि मुहावरा एक शब्द में भी होता है और एक से अधिक शब्द में भी होता है। तो शब्द या शब्द समूह का साधारण अर्थ न होकर के बल्कि उसका कुछ विशेष अर्थ होता है कि नहीं, उसका माना कुछ अलग होता हो, उसे हम लोग मुहावरा कहते हैं। तो ये आप इसको डेफिनेशन के रूप में जो है सो जान सकते हैं। अब चलिए हम लोग जानते हैं कि मुहावरा की उत्पत्ति कहाँ से हुई। तो यहाँ पे हम लोग देखते हैं कि मुहावरा मूलतः अरबी भाषा का शब्द है कि नहीं, जिसका अर्थ है बातचीत करना या उत्तर देना या अभ्यास होना। ये बातें याद रखिएगा कि मुहावरा की जो उत्पत्ति है, ये मुहावरा वर्ड जो है अरबी भाषा का ये शब्द है, वर्ड है, जिसका मतलब जो है अगर माना निकालेंगे तो होता है बातचीत करना या फिर उत्तर देना या अभ्यास करना। तो ये, ये जो इसकी उत्पत्ति है वो हिंदी से नहीं बल्कि अरबी भाषा से है, जो आज दुनिया में शायद चौथे नंबर पे है बोलने के मामले में। जो अरबी भाषा जो बोली जाती है शायद वो चौथे नंबर पे, तो इसकी उत्पत्ति अरबी भाषा से है। अगर हम लोग, अ, प्राचीन काल में देखेंगे, प्राचीन काल में जो अर्थ निकलता था मुहावरे का वो था आपस में बातचीत करना। तो प्राचीन में कुछ और मतलब निकलता था, लेकिन अभी जो लोग निकालते हैं, अभी जो मतलब है इसका, वो अभ्यास कर होना या फिर बातचीत करना या उत्तर देना। अब चलिए आ, ये मुहावरा को जो है, मुहावरा को अरबी लिपि में मुहावरुर लिखते हैं, जो हिंदी भाषा में मुहावरा हो जाता है। ये बातें भी याद रखना है कि इसकी उत्पत्ति जो हुई है वो अरबी से है और अरबी लिपि में हम लोग इसको क्या लिखते हैं, मुहावरुर लिखते हैं और इसको आ, हिंदी भाषा की लिपि में जो है सो हम लोग क्या लिखते हैं, मुहावरा जो है सो लिखते हैं। और अगर हम लोग बात करें इसको इंग्लिश में क्या कहते हैं, तो इंग्लिश में इडम्स कहते हैं, लेकिन और ये जो है लैटिन फ्रेंच फ्रेंच से भाषा से होते हुए अंग्रेज़ी में आया, यानी कि पहले लैटिन, लैटिन से फिर फ्रेंच और फिर जा कर के इंग्लिश भाषा में जो है ये तब्दील हो गया। और आपको मालूम होनी चाहिए कि इंग्लिश भाषा एक बहुत ही नई भाषा है, लेकिन ये फ्रेंच, लैटिन इन सबसे जो है सो मिक्सचर है, तो ये बाद में तैयार हुआ, इसलिए लैटिन फ्रेंच से होते हुए ये शब्द इंग्लिश में जो है सो मौजूद है और इंग्लिश में जो है सो आ चुका है, इंग्लिश में ये वर्ड शामिल हो चुका है। अगर हम बात करते हैं हिंदी साहित्य में, देखिए अभी मैं नाम सब के बारे में बता रहा हूँ, आगे बहुत ज़्यादा इसके बारे में हम लोग डीपली बात करने वाले हैं। अगर हम लोग साहित्य में बात करते हैं, लिटरेचर में, तो लिटरेचर में हम लोग मुहावरा को सिर्फ मुहावरा ही के नाम से नहीं जानते हैं, बल्कि और भी बहुत सारे मुहावरा का नाम है जिसको अलग-अलग रूप में इस्तेमाल जो है सो किया जाता है, जिसको पर्यायवाची के रूप में भी जो है सो इस्तेमाल किया जाता है। तो साहित्य में इसके लिए जो है ना कहा जाता है मुहावरा को महावीरा भी कहा जाता है, मुहावीरा भी कहा जाता है, मुहावरा भी कहा जाता है, महावूरा भी कहा जाता है, मुहावरा भी कहा जाता है और मुहावरा आदि के रूप में जो है सो मिलता है। तो यानी कि कई सारे रूप हैं मुहावरा की, एक ही वर्ड में हम लोग मुहावरा का इस्तेमाल जो है सो नहीं करते, अलग-अलग इसका रूप है जिसमें हम लोग इस्तेमाल करते हैं। अब चलिए थोड़ा सा बात कर लेते हैं उर्दू हिंदी शब्दकोश में मुहावरे के प्रचलित पर्याय में आ, आ, अगर हम लोग देखते हैं उर्दू और हिंदी डिक्शनरी में, कि नहीं उर्दू और हिंदी डिक्शनरी में कि मुहावरा का पर्यायवाची शब्द क्या है, तो मुहावरा का पर्यायवाची शब्द दो तीन मिलता है, वो है मुहर्रफ मिलता है, मुहावरत मिलता है और मुहावर मुहावरात मिलता है। यानी कि पर्यायवाची, इसका अगर पर्यायवाची शब्द देखेंगे हिंदी और उर्दू डिक्शनरी दोनों में, तो ये तीन वर्ड आपको पर मुहावरा का जो सो मिल जाएगा, मुहर्रफ, मुहावरत और मुहावरात, लेकिन ये तीन शब्द जो सो मिलते हैं। और यही अगर हम लोग बात कर लेते हैं कि मुहावरा को उर्दू में क्या कहते हैं, तो इसको उर्दू में तर्ज कलाम तथा इस्तिलाह भी कहते हैं। कि उर्दू में ये दो नाम के रूप में जाना जाता है, मुहावरा जो है तर्ज कलाम और इस्तिलाह जो है सो उर्दू में कहते हैं इसे। अगर हम लोग बात करते हैं संस्कृत में, तो संस्कृत में एक दो नाम नहीं बल्कि कई सारे नाम हैं। अगर देखें तो पहला जो नाम है वातगिरिति है, वागिरिति है, उसके बाद जो है वाक्य व्यापार है, वागशरा है, वाक्य व्यवहार है, विशिष्ट वचन है, विशिष्ट वाक्य है तथा भाषा विशेषण है। तो इन सारे रूप में हम लोग संस्कृत के आ, संस्कृत में जो है सो जानते हैं या फिर संस्कृत में मुहावरा का पर्यायवाची जो है सो देखने को मिलता है। तो अलग अलग रूप है हर एक भाषा में जो है, लेकिन मतलब वही निकलता है। अब चलिए थोड़ा सा जान लेते हैं, बहुत सारे लोगों के माइंड में आ, ये सवाल होता है कि आखिरकार जो कोई मुहावरा है वो मुहावरा बना कैसे, इसकी शुरुआत कैसे हो जाती, कोई मुहावरा जो है सो डिक्शनरी में कैसे आ जाता है। तो चलिए थोड़ा सा इसको जो है सो हम लोग थोड़ा जान लेते हैं। हर एक मुहावरे और कहावत का जन्म कभी ना कभी कहीं ना कहीं हुआ होता है, लेकिन कब और कहाँ ये कह पाना मुश्किल है। देखिए कोई भी मुहावरा है जो बार बार हम लोग यूज़ करते हैं, अपने आम बोलचाल भाषाओं में जो यूज़ करते हैं, उसकी शुरुआत तो कहीं ना कहीं हुई है, कहीं ना कहीं उसका जन्म तो हुआ है, लेकिन कब और कहाँ ये कह पाना बहुत ही मुश्किल है, कि नहीं बहुत ज़्यादा कही तो बहुत ज़्यादा मुश्किल है। किसी भी मुहावरे या कहावत का इतिहास तलाश करना ऐसा ही है जैसे किसी खेत में सुई तलाशना। और बात बिल्कुल सही है, आप इतनी मुहावरा हैं, अगर हम बात करें हिंदी में, जो हिंदी में मुहावरा को इकट्ठा करके किताब जो है सो जिस पे प्रकाशित हुई, तो लगभग लगभग जो है सो आठ हज़ार आठ हज़ार अलग अलग मुहावरा जो देखने को मिला। हालांकि और भी बहुत ज़्यादा है, लेकिन जो किताबों में इकट्ठा करके जो मुहावरा को छपाया गया तो उसमें आठ हज़ार है। तो ये आठ हज़ार मुहावरों की उत्पत्ति जन्म कभी ना कभी हुई होगी, तब तो हम लोग इस्तेमाल करते हैं, लेकिन कब और कहाँ ये कह पाना बहुत ही मुश्किल है। और इतना मुश्किल है, अगर ये करके ढूंढते रहेंगे तो जिस प्रकार से खेत में जो है ना एक सुई को ढूंढिए। हाँ, हालांकि बहुत सारे ऐसे कहावत या मुहावरे हैं जिसको जिसका उत्पत्ति के बारे में मालूम है कि कैसे इसकी शुरुआत हुई, लोग उसके बारे में कल्पना करते हैं। मैं आगे आपको बताऊंगा भी। जिस तरह से पुरातत्व विज्ञानियों ने जिस जीवाश्म से इस बात को साबित कर दिया है कि इंसानी वजूद की तारीख हमारी सोच से भी पुरानी है, इस तरह हो सकता है कुछ मुहावरे भी उतने ही पुराने हों। मुहावरे एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी को विरासत में दी जाती है। अब यहाँ पे देखिए, जिस तरह से अगर हम लोग ये पुरातत्वविदों को देखेंगे, साइंटिस्ट को देखेंगे, तो वो जीवाश्म से ये कह दिए कि हम लोग जो सोचते हैं ना इतने साल पहले दुनिया शुरू होगी, इतने साल साल पहले दुनिया शुरू हुई होगी, इससे भी कई साल पुरानी है, कि नहीं, लोगों का जो है एक कह सकते हैं अस्तित्व है। तो ठीक उसी प्रकार ये मुहावरा भी जो है ना अभी का नहीं, आजकल का नहीं, बहुत ही पुरानी चीज़ है और ये एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी को विरासत में मिलता हुआ जो है सो चला गया है।
जिस प्रकार जिस तरह से एक भाषा में समय अनुसार बदलाव होते ही रहते हैं, उसी प्रकार मुहावरा में भी वक्त के मुताबिक तब्दीली आती रहती है। तो उस तरह से मुहावरे में भी तब्दीली होती रहती है। तो सब मुहावरे का या कहावत का आपको ये पता लगाना बहुत ही मुश्किल हो जाता है कि इसकी शुरुआत कब और कहाँ हुई है। हाँ, बहुत सारे ऐसे मुहावरा है या कहावत है जिसका अ, जिसके बारे में पता ये चलता है कि इसकी शुरुआत ऐसी हुई होगी, ऐसी हुई होगी। जैसे कि एक कहावत है, धोबी का कुत्ता घर का ना घाट का। तो इसके बारे में प्रचलन ये है अ, कि पहले के ज़माना में जो है या हाँ पहले के ज़माना में अ, जो धोबी घर घर से जो कपड़ा लेता था धोने के लिए, तो वो कपड़ा को ले जब किसी के दरवाजे पे आता तो वहाँ पे एक बहुत ही मोटा जो है अ, एक बांस का टुड्ढा जो है सो तोड़ लेता ताकि कपड़े को अच्छे से पीटा जा सके, जिसका नाम जैसे किताबों में दिया हुआ कुतका है कि नहीं, कुतका जो बांस का होता है जिसको मुंगरा भी हम लोग अपने शब्दों में कहते हैं, और वो लेकर के जो है वो पहुंच जाता कहाँ, घाट पे पहुंच जाता, कपड़ा उसे धोता, खूब कपड़े को पीटता और उसके बाद जब कपड़ा लेकर के वो वापस अपने घर के तरफ आता तो हाथ में जो है सो वो आ, कोतका भी जो है सो लेकर के आता था, ताकि अगर रास्ते में आ रहे हैं शाम के वक्त भी वो जो है आया करता था तो कभी कोई आ, हानि आ, कोई नुकसान ना पहुंचाए, तो हाथ में अपने कोतका जो है सो लिए हुआ रहता था। जब घर पहुंचने वाला होता तो उस कोतका जो को जो है सो फेंक दिया करता था और वो झाड़ी में फेंक देता था और फिर अगले दिन जाता, फिर कहीं से तोड़ता और फिर उसको जो है सो फेंक देता था। अब हुआ क्या, यहीं से सिलसिला शुरू होता है कि लोग जो सो कहना शुरू कर दिए, धोबी का कुत्ता घर का ना घाट का। अब यहाँ पे कुत्ता क्यों आया, तो देखिए कुत्ता नहीं, असल में कुत्का है कि नहीं, धोबी का कुत्ता ना घर का ना घाट का, लेकिन लोग अपने सहूलियत के लिए जो है इसका इस्तेमाल कर, करना शुरू कर दिए, धोबी का कुत्ता ना घर का ना घाट का, कि जिस प्रकार से कोतका है वो कोतका नहीं तो घर का ही रहा और नहीं तो घाट का ही रहा, उसको नहीं तो वो घर भी लेकर के आ रहे हैं और नहीं तो घाट पे छोड़ रहे हैं, बल्कि उसको झाड़ी में फेंक दिया जाता है। तो इस तरह से एक बातें पता चलती कि ऐसे इसकी शुरुआत हुई। तो अलग अलग है मुहावरा जिसके बारे में अलग अलग बातें कही जाती है, धोबे का कुत्ता घर का ना घाट का। इसके लिए और भी बहुत सारे जो है सो वहाँ पे रिसर्चेज हैं कि नहीं ऐसे इसकी शुरुआत हुई होगी, ऐसे शुरुआत होगी। तो बहुत सारे बहुत सारे ऐसे मुहावरा है जिसके बारे में जो कुछ आइडियाज़ मिलते हैं, बाकी के बारे में जो है सो पता लगाना शायद बहुत ही मुश्किल हो जाता है। अब चलिए सबसे बड़ा सवाल ये है कि आखिरकार मुहावरा का हम लोग इस्तेमाल क्यों करते हैं। तो चलिए जान लेते हैं। अगर कोई अपनी भाषा में मुहावरा का इस्तेमाल करता है तो माना जाता है उस शख्स का भाषा की अच्छी समझ है। बात बिल्कुल सही है। अगर कोई आप आप भाषण बात कर रहे हैं और उस बातचीत में आप अगर मुहावरे का इस्तेमाल करते हैं तो लोग ये समझते हैं ओहो इसके वो भाषण पे जो है ना, इसको अपनी भाषा पे पकड़ बहुत अच्छी है ना, इसकी भाषा बहुत ही मजबूत है। एग्जाम्पल तौर पे यहाँ पे मैं सेट किया हूँ, जैसे देख लीजिए, जैसे मान लीजिए मोहन अपने पड़ोस के ही लड़की सीमा को पसंद करता है। चौधरी जी का मोहन से संबंध भी बहुत अच्छा है, यानी कि चौधरी जी जो सीमा का सीमा के पिता है, तो उससे दोनों का संबंध भी बहुत अच्छा है। और मोहन अपने दोस्तों से जो है सो कहता है, मैं दिल लगा बैठा हूँ और सीमा का ब्याह कहीं और हो जाए तो बड़ी मुश्किल हो जाए। ऐसा ऐसे ऐसी तो अब कोई भी बात नहीं, किंतु न जाने आज अचानक मुझे क्या हो गया है या क्या हो रहा है कि रह रह कर सीमा की याद आने लगी है। मुझे लगा कि कहीं कोई अनहोनी न हो जाए, इसलिए इतना ज़रूर चाहता हूँ कि एक बार चौधरी साहब का मन टटोलने में क्या हर्ज है। वो बच्चा कहता है कि चलो जो है सो एक बार मन टटोल के देखते हैं, उसका हाथ मांग के देखते हैं कि क्या तैयार है कि नहीं तैयार है। तो इसी में जो सो वो अपने दोस्त से कह देते हैं, क्या कह देता है मोहन, लगा तो तीर नहीं तो तुक्का ही सही, है कि नहीं, यानी कि अगर काम हो जाए तो अच्छा, नहीं तो कोई बात नहीं। अब इसका मतलब ये हुआ, लेकिन वहाँ पे मुहावरा बोल दिया, और मुहावरा बोल दिया तो समझिए सुने बहुत मज़ा आता है और ऐसा लगता है सामने वाले को नहीं इसकी इसको जो भाषा है बहुत पकड़ है, लगा तो तीर नहीं तो तुक्का ही सही, है कि नहीं। तो इस तरह से अगर आप मुहावरे का इस्तेमाल करते हैं तो लोग सामने वाले ये समझते हैं कि इसको किसी भाषा पे, जिस भाषा को बोल रहा है उस पर पकड़ बहुत ज़्यादा है। अब चलिए मुहावरा के विश्लेषण से क्या पता चलता है, तो मुहावरा के विश्लेषण से यही स्पष्ट होता है कि हिंदी के अधिकांश मुहावरे जो है शरीर से विभिन्न अंग है कि नहीं, शरीर के विभिन्न अंग से संबंधित है, जैसे हाथ, कान, नाक, कमर, पैर, गर्दन, इन सबसे संबंधित है। किस प्रकार से, जैसे आप लोग बहुत याद किए होंगे, आँख का अंधा, नाक का कटाना, कमर कसना, पैर पटकना, हाथ उठाना, गर्दन झुकाना, यानी कि ज़्यादातर जो मुहावरा है ना तो शरीर के किसी अंग से ही संबंधित है और इससे इसकी उत्पत्ति हो जाती है कि नहीं। अगर और भी बात करेंगे तो कई मुहावरे विभिन्न पशु पक्षी तथा जंतुओं पर आधारित है। किस प्रकार, गधा बनाना, बैल की तरह जोतना, बाज की तरह छटपटाना, कीड़ा बनना, तो ये सब मुहावरा जो है ना कुछ पशु पक्षी पे भी संबंधित है। और ऐसी जितनी मुहावरा देखेंगे लगभग मुहावरा जो है ना आ, ये इसी इसी सबसे चीज़ से जो है संबंधित रहता है। दो चीज़ अभी बता चुका हूँ, चलिए तीसरी चीज़ को देखते हैं। कुछ मुहावरे ऐसे भी हैं जो दैनिक जीवन के रिश्तों या संबंध पे आ, संबंध से बने बने हुए, जैसे बाप, दादा, मामा, चाचा। एग्जाम्पल तौर पे देखेंगे तो कहते हैं ना, बाप निकलना, मामा बनना, मौसी का घर होना, ये सब है। उसके बाद अगर आगे देखते हैं तो बहुत सारे मुहावरा जो है वो किसी देवता, प्रसिद्ध व्यक्ति, स्थान या पदार्थ के नाम पर भी मुहावरा प्राप्त होता है। किस तरह से, जैसे बोलते हैं हनुमान की गत्ता गदा, गांधी के रास्ते पे चलना, हिटलर शाही, नर्क में जाना, मिट्टी में मिलना, लोहा लेना आदि। अभी मैं जितनी चीज़ बता रहा हूँ ना, इसी चीज़ से सब, सब मुहावरा जो है संबंधित है। उसके बाद संख्याओं से कुछ मुहावरा निर्मित है, है कि नहीं? बहुत ज़्यादा आप लोग याद किए होंगे। एक और एक ग्यारह होना, नौ दो ग्यारह होना, तीन तेरह करना, चार सौ बीसी करना, आठ आठ आंसू रोना, दस घाट का पानी पीना आदि। तो ये सब जो है सो मुहावरा नंबर से जो है सो तैयार है। कुछ मुहावरे प्रथाओं पर निर्भर होते हैं, जैसे पीरा उठाना है कि नहीं। प्रथा पे बहुत सारे, जैसे कि अगर मिडिल एरा में देखेंगे, मध्ययुगीन काल में देखेंगे, तो प्रथा एक चलन थी कि अगर कोई राजा है और उसको राजा को कुछ आ, मतलब कि ख़राब काम करना, जैसे किसी को नुकसान करना है, जैसे किसी से युद्ध लड़ना है, तो एक बहुत ही पीड़ा का काम होता, बहुत मुश्किल काम होता। तो जो भी वीर होते ना, मजबूत बंदा होता, उसको बुलाया जाता दरबार में और उसके पास बताई जाती कि भाई फना फना से जो है सो युद्ध लड़नी है, उसको हराना है। तो अब जो भी बहादुर सिपाही होते वो आगे बढ़ते हैं, तो राजा जो है उसको जैसे प्लेट देता और प्लेट में जो है ना एक पान रख के देता। तो लोग कहते हैं देखो ये पीरा उठा ले, यानी वो कबूल कर लिया कि अब हम जो है सो युद्ध लड़ेंगे और अपनी प्रजा को जो है सो अपनी जनता को बचाएंगे। तो इस तरह से जो है ना सो प्रथाओं पे बहुत सारे मुहावरा जो है सो आ, आ, निर्मित है। अस्पष्ट ध्वनि पर आधारित मुहावरा होता है ना, कभी कभी साफ बोलते नहीं, अस्पष्ट होता है, उस पर बहुत सारा मुहावरा जो है निर्मित है। जैसे देखिए किस तरह से, जैसे कि अगर हम बात करते हैं आ, जैसे कि खुशी में हम जो होते हैं तो आहा वाह वाह करने लगते हैं, तो ये भी एक मुहावरा है। दुख में होते तो आह निकल पड़ना, शीशी सीसी करना, हाई हाई मचाना, तो ये सब जो है सो दुख में जो है सो हम लोग साफ तौर पे बोलते नहीं है, है कि नहीं। जैसे अब खुश ही रहते हैं तो वाह वाह हम लोग मैच जीत गए, वाह वाह ही चिल्लाने लगते हैं, तो ये भी एक मुहावरा का रूप ले लिया है कि नहीं। हाई हाई मचाना, ये भी जो है एक मुहावरा का रूप ले लिया। जब गुस्से में होते हैं तो बोलते हैं ना धत तेरी के, परेशान करते हो, तो ये धत तेरी के क्या है, एक मुहावरा ही है कि नहीं। ऊ हूँ करना है कि नहीं। आ, जैसे कि आपको घिरना होता है, किसी को देखते हैं कोई चोरी वोरी कर रहा है तो क्या करते हैं, छी छी थू थू, है कि नहीं। तो ये सब भी एक मुहावरे का ही जो है सो रूप ले लिया है। अगर आगे देखेंगे, हिंदी के एक शब्द के साथ उर्दू के दूसरे शब्द के योग से बने मुहावरा, और बहुत सारे मुहावरा ऐसे ही कुछ वर्ड उर्दू का होता है और कुछ वर्ड जो है सो आ, हिंदी का होता है। किस तरह से मेल मोहब्बत होना है कि नहीं, आप मेल देखेंगे तो क्या है, आ, हिंदी और मोहब्बत उर्दू वर्ड है। मेल मुलाकात रखना, दिशा मैदान जाना, तो हिंदी और उर्दू के कुछ वर्ड से मिलकर के भी मुहावरे की उत्पत्ति हुई है। उसके बाद अगर देखते हैं मनुष्यतर चैतन्य सृष्टि की ध्वनि पर आधारित मुहावरे भी होते हैं। जैसे कि अगर पशु की वर्ण की ध्वनि पर आधारित देखेंगे तो इसमें तो बहुत है, टर टर करना बहुत ज़्यादा इसका यूज़ करते हैं, भौं भौं करना, मैं मैं करना है कि नहीं। तो ये जो पशु पे जो आधारित मुहावरे हैं उसकी आवाज़ पे जो आधारित है तो उस पर बहुत सारे मुहावरे हैं। फिर पक्षी के पे भी जो है सो बहुत ज़्यादा आधारित है, जैसे काँव काँव करना, भिन्न जाना है कि नहीं। तो ये सब मुहावरे आपको जो मैं बता रहा हूँ इससे ही सब कुछ जो है सो निर्मित है।
आगे देखेंगे तो संज्ञा को मिलाकर बनाया गया मुहावरा, जैसे कि आ, कपड़ा लत्ता, दावा दारू, नदी नाला, रोजी रोटी, गाजर मूली, भोजन वस्त्र। तो इस तरह से दो संज्ञाओं को मिलाकर के भी जैसे मुहावरा की उत्पत्ति हुई, मुहावरा जो सो तैयार हुआ है। तो ये जो है आपको मुहावरा के बारे में बहुत डीप नॉलेज था। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको बहुत अच्छा लगा होगा। और आप बताइए कि अगले वीडियो में आ, या आपको जो एक दो और वीडियो जो मुहावरा का आने वाला दो तीन, तो उसमें मैं कितने मुहावरा को जो सो बताऊं जो एग्ज़ाम के लिए इम्पोर्टेंट होंगे। आप लोग जितना होंगे कहेंगे मैं उसके लगभग में लेकर के आऊँगा। जैसे आप मुहावरे तो आठ हज़ार के लगभग में हैं, लेकिन अगर आप कहें तो दो सौ, तीन सौ, चार सौ, पाँच सौ जो इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट एग्ज़ाम के लिए होंगे। तो आप लोग अवश्य बताइए कि आप लोग कितना मुहावरा चाहते हैं, दो सौ, चार सौ, पाँच सौ, छः सौ, हज़ार कितना चाहते हैं। अवश्य आप लोग वीडियो में जो है सो बताइए, ताकि आपकी बोर्ड की तैयारी अच्छे से हो सके, किसी भी कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं तो वो अच्छे से तैयारी हो सके और एक भी क्वेश्चन जो है सो छोटे नहीं। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको बहुत पसंद आया, और पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। हमारे चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।